दोस्तों, जैसे कि हम सब लोग जानते ही हैं कि पिछले कुछ वर्षों में भारत में ड्रोन्स यानी कि यूएवी अनमैन्ड एरियल व्हीकल्स का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। ऐसे में भारत सरकार द्वारा इनके इस्तेमाल को रेगुलेट करने के लिए ड्रोन रूल्स 2021 लाए गए। अब जैसे कोई व्यक्ति नई गाड़ी खरीदता है तो गाड़ी खरीदने के बाद कई सारी फॉर्मेलिटीज़ फुलफिल करनी होती हैं, जैसे कि आरसी लेना, इंश्योरेंस लेना और उसी के बाद लीगली गाड़ी को रोड पर चलाया जा सकता है। इसी तरह से जब आप कोई नया ड्रोन खरीदते हैं तो ड्रोन खरीदने के बाद भी आपको कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस फॉलो करने होते हैं, कुछ फॉर्मेलिटीज़ फुलफिल करनी होती हैं, उसके बाद ही ड्रोन्स को आप लीगली इस्तेमाल कर सकते हो। आज की अपनी इस वीडियो में हम उन्हीं रूल्स एंड रेगुलेशंस की बात करेंगे। हम बात करेंगे ड्रोन रूल्स 2021 की। So welcome to StudyIQ, my name is Chand Kuba. अगर आप मेरी वीडियोस की पीपीटीज डाउनलोड करना चाहें या फिर लीगल क्विजेज में पार्टिसिपेट करना चाहें तो टेलीग्राम के इस चैनल को आप ज्वाइन कर सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम बात करते हैं ड्रोन्स के बढ़ते हुए इस्तेमाल की। हमें देखने को मिलता है कि ड्रोन्स का इस्तेमाल कई सारे नए नए सेक्टर्स में हो रहा है, खास करके ट्रांसपोर्टेशन के लिए, यानी कि चीज़ों को इधर से उधर पहुंचाने के लिए, एग्रीकल्चर में, सर्वेलेंस में, खास करके जो हमारी सुरक्षा एजेंसीज हैं वो निगरानी रखने के लिए ड्रोन्स का इस्तेमाल करती हैं। वीडियोग्राफी एंड फोटोग्राफी के लिए तो काफ़ी समय से इस्तेमाल हो ही रहा है। एक नया जो सेक्टर खुला है वो है डिफेंस सेक्टर, जहां पर ड्रोन्स का इस्तेमाल निगरानी रखने के साथ साथ कई बार अटैक करने के लिए भी किया जाता है। ऐसे में कई सारे सवाल उठने लाजमी हैं। पहला तो ये कि क्या भारत में हर व्यक्ति लीगली यहाँ पर ड्रोन उड़ा सकता है? दूसरी बात ये कि जैसे मुझे गाड़ी के चलाने के लिए कुछ डॉक्यूमेंट्स चाहिए होते हैं, क्या ड्रोन उड़ाने के लिए भी मुझे कुछ डॉक्यूमेंट्स चाहिए? अगर हाँ तो कौन से और कहाँ मिलेंगे? तीसरा, जैसे कि मुझे गाड़ी चलाने के लिए ड्राइविंग लाइसेंस की रिक्वायरमेंट होती है, क्या ड्रोन उड़ाने के लिए भी मुझे कोई लाइसेंस की रिक्वायरमेंट होती है? इन सभी सवालों के उत्तर हम ढूंढेंगे। पहली बात करते हैं कि क्या हर व्यक्ति यहाँ पर ड्रोन उड़ा सकता है? क्या ड्रोन उड़ाना भारत में लीगल है? Yes, it is legal to fly drone in India, but उसके लिए हमें यहाँ पर कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस फॉलो करने होंगे जो कि मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन और डीजीसीए द्वारा सेट किए जाते हैं। खास करके हमें ड्रोन रूल्स 2021 यहाँ पर फॉलो करने ज़रूरी हो जाते हैं। दूसरी बात ये कि जिस तरह से हम एक गाड़ी खरीद कर उसे रजिस्टर कराते हैं अपने एरिया के आरटीओ के साथ, उसी तरह से जब आप एक नया ड्रोन खरीदते हैं तो ड्रोन खरीदने के बाद आपको इसे रजिस्टर कराना होता है भारत सरकार द्वारा बनाए गए डिजिटल स्काई प्लेटफॉर्म पर जाकर। आप जब भी ड्रोन को डिजिटल स्काई प्लेटफॉर्म पर रजिस्टर कराते हैं तो आपको वहां पर एक यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर यूआईएन मिलता है। ये ठीक वैसा ही नंबर है जैसा आपको आपकी गाड़ी के लिए आरटीओ से मिलता है। एक नंबर मिलता है और एक नंबर प्लेट मिलती है, आरसी मिलती है। ठीक वैसा ही कुछ नंबर आपको यहाँ पर आपके ड्रोन के लिए मिलेगा।
और ये आप ही की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, यानी कि ये ड्रोन ऑनर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो डिजिटल स्काई प्लेटफॉर्म पर जाकर इसे रजिस्टर कराए, उसके बाद ही इसे इस्तेमाल करें। अब दूसरी बात ये कि ये जो डिजिटल स्काई प्लेटफॉर्म है ये क्या है, कैसा दिखता है। देखिए, ये भारत सरकार द्वारा बनाया गया सिंगल विंडो सिस्टम है, जहां पर ड्रोन से जुड़े हुए सभी कागजात आपको एक ही जगह पर मिल जाएंगे। आप यहाँ पर जाएंगे, कुछ ऐसा पेज खुलेगा जहाँ पर आप लॉगिन करते हैं और उसके बाद आप यहाँ पर जो है अकाउंट बनाने के बाद, लॉगिन करने के बाद जो भी आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट चाहिए उससे जुड़ा हुआ फॉर्म फिल कर सकते हैं। आपको वो डॉक्यूमेंट मिल जाएगा रिक्विजिट फीस पे करने के बाद। नेक्स्ट बात ये कि क्या मैं भारत में हर जगह ड्रोन फ्लाई कर सकता हूँ? देखिए, जब हम गाड़ी चलाते हैं तो उस एरिया उस बार उस केस में भी हमें देखने को मिलता है कि कई सारे ऐसे एरियाज़ हैं जहाँ पर गाड़ी हम नहीं चला सकते, एरियाज़ प्रबंध प्रतिबंधित होते हैं। इसी तरह से भारत का जो एयर स्पेस है उसे भी तीन जोन्स में डिवाइड किया गया है, red zone, yellow zone and green zone. अब ये जो रेड जोन होता है बेसिकली इसमें जो ड्रोन्स हैं वो उड़ाना अलाउड ही नहीं है। अगर आप उड़ाना चाहते हैं तो सेंट्रल गवर्नमेंट से आपको परमिशन लेनी होगी। येलो जोन में ड्रोन उड़ाए जा सकते हैं, लेकिन आपको वहाँ पे जो लोकल जो अथॉरिटी है वहाँ से परमिशन लेनी होगी। कौन सी अथॉरिटी हम बात करेंगे। और ग्रीन जोन में आपको ड्रोन उड़ाने के लिए किसी अथॉरिटी की कोई परमिशन नहीं लेनी होती है। सबसे पहले हम देख लेते हैं रेड जोन को। देखिए, ये जो रेड जोन होती है ये एयरपोर्ट से लेकर एयरपोर्ट का जो पाँच किलोमीटर तक का जो एरिया होता है उसे हम रेड जोन कहते हैं। आप देखिए इस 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 पिक्चर में यहाँ पर ये जो आगरा का एयरपोर्ट है, आगरा के एयरपोर्ट से ये जो पाँच किलोमीटर का जो एरिया है वो रेड जोन है। अब ये रेड जोन मुझे कहाँ मिलेगा? तो जैसे कि हमने कहा कि डिजिटल स्काई प्लेटफॉर्म है, डिजिटल स्काई प्लेटफॉर्म पर जाएंगे और आपको ये सामने ही होम पेज पर ही इसका लिंक मिल जाएगा इंटरेक्टिव एयर मैप्स का, एयर स्पेस मैप्स का। उसे आप क्लिक करेंगे तो कुछ ऐसे मैप्स आएंगे और इस मैप में आप यहाँ पर जैसे ही खोलेंगे, यहाँ पर आप इसे क्लिक करते ही अपने एरिया में रेड जोन देख पाएंगे। उसके बाद आप इन दोनों को क्लिक करते ही अपने एरियाज के जो येलो जोन्स हैं उनको आप देख पाएंगे। उसके अलावा जो जोन बच जाता है उसे हम कहते हैं ग्रीन जोन। यानी कि मैंने रेड जोन देख लिया, रेड जोन के बाद येलो जोन देख लिया, येलो जोन के बाद जो एरिया अनमार्क्ड है उसे हम क्या कहते हैं, ग्रीन जोन। ग्रीन जोन में आपको किसी की कोई परमिशन नहीं लेनी होती है। अब मैंने सबसे पहले जो कहा कि रेड जोन, रेड जोन में दोस्तों आपको नो ड्रोन जोन है, तो इसके मतलब यहाँ पर आप ड्रोन नहीं उड़ा सकते, लेकिन उड़ाना चाहें तो सेंट्रल गवर्नमेंट की परमिशन लेनी होगी। और ग्रीन जोन की जब हम बात कर रहे हैं तो जो जोन येलो और रेड की कैटेगरी से बाहर रह गया उसे हमने क्या कहा, ग्रीन जोन। अब ऐसा नहीं है कि ग्रीन जोन में आप किसी भी हाइट तक अपने ड्रोन को लेकर जा सकते हैं। ग्रीन जोन में भी आप अर्थ से लेकर 400 फीट तक ही अपने ड्रोन को उड़ा सकते हैं। 400 फीट से ऊपर जाते ही आपका ड्रोन येलो जोन में चला जाता है, यानी कि धरती से लेकर 400 फीट तक ही ग्रीन जोन होती है, उसके अलावा ग्रीन जोन नहीं रह जाती। उसके अलावा ऊपर क्या हो जाता है, 400 से ऊपर क्या हो जाता है, येलो जोन बन जाती है। इसके अलावा आप यहाँ पर ये जो येलो जोन देख रहे हैं, येलो जोन में भी ये जो आप देख रहे हैं 8 किलोमीटर से 12 किलोमीटर का जो रेडियस है, एयरपोर्ट से 8 किलोमीटर से 12 किलोमीटर का जो रेडियस है, इसमें भी धरती से 200 फीट की जो हाइट है उसे हम ग्रीन जोन ही कहते हैं। सो बेसिकली क्या है कि जो ग्रीन जोन है वो अनमार्क्ड एरियाज में 400 फीट तक और मार्क्ड एरियाज में भी 8 से 12 किलोमीटर का जो रेडियस है एयरपोर्ट का उसमें 200 फीट तक जो है ग्रीन जोन बनता है। येलो जोन, येलो जोन एक ऐसा जोन है जो कि कहता है जी आप ग्रीन जोन में जब एयर जो आपका ड्रोन है उसे 400 फीट से ऊपर लेकर जाते हैं तो वो क्या हो गया, येलो जोन हो गया। और उसके अलावा जो एयरपोर्ट से 8 से लेकर 12 किलोमीटर की जो रेडियस है उसे आप क्या कहते हैं, येलो जोन कहते हैं। अब येलो जोन में अगर आप ड्रोन उड़ाना चाहें तो आपको यहाँ पर परमिशन लेनी होती है concerned air traffic control authority से। जो एयर ट्रैफिक कंट्रोल अथॉरिटी होती है उससे आपको यहाँ पर परमिशन लेनी होती है ड्रोन उड़ाने के लिए। अब ये तीनों जोन्स तो हमने देख ली दोस्तों। अब हम बात करते हैं कि जो ड्रोन्स होते हैं उन्हें कुछ कैटेगरीज में डिवाइड किया जाता है। सबसे पहले यहाँ पर पांच कैटेगरीज होती हैं जिनमें इन ड्रोन्स को डिवाइड किया जाता है, क्लासीफाई किया जाता है। सबसे पहली कैटेगरी आती है नैनो ड्रोन्स की, जो यहाँ पर 250 ग्राम से कम वजन के ड्रोन होते हैं। 250 ग्राम से कम वजन के जो ड्रोन होते हैं उन्हें नैनो ड्रोन्स कहा जाता है। माइक्रो ड्रोन्स कौन से होते हैं? 250 ग्राम टू 2 केजी तक के जो ड्रोन्स होते हैं उन्हें यहाँ पे माइक्रो ड्रोन्स कहा जाता है। स्मॉल ड्रोन्स जो होते हैं वो 2 केजी से लेकर 25 केजी तक के जो ड्रोन्स रहते हैं उन्हें स्मॉल कहा जाता है। मीडियम कौन से होते हैं? 25 से लेकर 150 तक के जो होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, मीडियम। और 150 प्लस जो होते हैं, 150 प्लस केजी जो होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, लार्ज ड्रोन्स कहते हैं। अब ये कैटेगराइजेशन क्यों समझनी ज़रूरी है वो भी हम जान लेते हैं। देखिए, हमें यहाँ पर जैसे गाड़ी चलाने के लिए लाइसेंस चाहिए होता है, ड्राइविंग लाइसेंस चाहिए होता है, उसी तरह से हमें यहाँ पर ड्रोन उड़ाने के लिए भी लाइसेंस की रिक्वायरमेंट होती है। लेकिन दो कैटेगरीज ऐसी हैं जहाँ पर ड्रोन ड्रोन उड़ाने के लिए हमें लाइसेंस नहीं चाहिए। कौन सी कौन सी? नैनो और माइक्रो जो कैटेगरीज हैं ड्रोन्स की, उसके लिए हमें यहाँ पर कोई लाइसेंस नहीं चाहिए होता। नैनो कौन से होते हैं? 250 ग्राम से कम ड्रोन्स। और माइक्रो कौन से होते हैं? 250 ग्राम टू 2 केजी तक के जो ड्रोन्स होते हैं, इसके लिए हमें कोई पायलट लाइसेंस नहीं चाहिए होता। लेकिन जैसे ही हम इनसे ऊपर चले जाते हैं, यानी कि स्मॉल, मीडियम या लार्ज कैटेगरी में चले जाते हैं, तो हमें यहाँ पर एक लाइसेंस चाहिए होता है। सो बेसिकली उसके लिए लाइसेंस हमें चाहिए होता है। वो वो कैसे मिलेगा, उसके लिए क्या क्वालिफिकेशन है वो आप जान लेते हैं।
यहाँ पर अगर आप एक रिमोट पायलट लाइसेंस लेना चाहते हैं तो तीन कंडीशंस को फुलफिल करना ज़रूरी है। पहला तो ये कि आपकी जो एज है वो 18 ईयर्स से लेकर 65 ईयर्स तक होनी चाहिए। दूसरा ये कि मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन यहाँ पे जो सेट की गई है वो टेंथ क्लास की आपने एग्जामिनेशन पास की होनी चाहिए। और तीसरा ये कि आपको कुछ ट्रेनिंग लेनी होगी और उसके बाद कुछ टेस्ट देना होगा। टेस्ट क्लियर करने के बाद ही आप इस लाइसेंस के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो ये पूरा प्रोसेस है। Complete the training specified by the director general. जो आपके एरिया का डायरेक्टर जनरल है उससे आप वहाँ पर जो ट्रेन वहाँ जाकर आप ट्रेनिंग लेते हैं, वहाँ पर उन्होंने जो ट्रेनिंग स्पेसिफाई की होती है। ट्रेनिंग लेने के बाद आपसे एक टेस्ट लिया जाता है, टेस्ट पास करना होता है। पास करने के बाद within seven days of successfully completing the training and passing the test आप यहाँ पर इस वेबसाइट पर जाएंगे, स्काई प्लेटफॉर्म पर जाएंगे, डिजिटल स्काई प्लेटफॉर्म पर, और वहाँ जाने के बाद फॉर्म डी फोर वहाँ पर फिल करेंगे। उसके साथ ही जो रिक्विजिट फीस है वो पे करेंगे और उसके बाद आपको ये लाइसेंस मिल जाएगा। अब जैसे गाड़ियों में हम देखते हैं कि हमें रिक्वायर्ड होता है इंश्योरेंस करवाना, इसी तरह से जो हमारे ड्रोन्स होते हैं उनका भी थर्ड पार्टी इंश्योरेंस करवाना रिक्वायर्ड रहता है। गाड़ियों में भी मिनिमम थर्ड पार्टी इंश्योरेंस होना चाहिए और ड्रोन्स के केस में भी आपको थर्ड पार्टी इंश्योरेंस कराना रहता है। सो मोटर व्हीकल एक्ट के ही प्रोविजंस ड्रोन्स के ऊपर यहाँ पर इस केस में लागू होते हैं, जहाँ पर हमें देखने को मिलता है कि थर्ड पार्टी इंश्योरेंस ड्रोन्स का होना चाहिए। लेकिन एक कैटेगरी यहाँ पर भी एग्जेम्प्ट है, वो है जी नैनो ड्रोन्स की कैटेगरी। जो नैनो ड्रोन्स होते हैं उनके केस में हमें यहाँ पर इंश्योरेंस करवाना लाजमी नहीं है। बाकी सभी कैटेगरीज के लिए ड्रोन्स का लाइसेंस यहाँ पे जो इंश्योरेंस है वो होना ज़रूरी है। अब सवाल उठता है कि अगर आप इन रूल्स को फॉलो किए बिना ड्रोन्स का इस्तेमाल करते हैं तो क्या पेनल्टी लगेगी। देखिए, अगर आप इन रूल्स का इस्तेमाल या इन रूल्स को फॉलो किए बिना ड्रोन्स का इस्तेमाल करते हैं तो यहाँ पर कम से कम यहाँ पर मैक्सिमम एक लाख रुपए तक का फ़ाइन आपके ऊपर लगाया जा सकता है। So maximum one lakh rupees fine आपके ऊपर इम्पोज किया जा सकता है अगर आप इन रूल्स को फुलफिल नहीं करते हैं। तो आई होप कि आपको आज का वीडियो पसंद आएगा, आपको पता चला होगा कि किस तरह से ड्रोन्स उड़ाए जाते हैं, क्या क्या रिक्वायरमेंट्स हैं। अगली वीडियो में फिर एक बार मिलेंगे। Till then thank you and have a great day ahead.